तो आप आजकल सर्विस सेंटर जाते होगे अपने बाइक को लेकर और आपने देखा होगे कि कुछ लैप टॉप या टैबलेट जैसा कोई डिवाइस आपके बाइक में कनेक्ट किया जाता है जितनी भी स्पोर्स बाइक हैं चाहे की एटियम ले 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 तो इस तर होता है यह ECU एक डिवाइस होता है आपके बाइक में लगा रहता है यह आजकल स्मार्ट तरह का डिवाइस है और यह हर तरह की कारों में लगा रहता है आप नॉर्मल से नॉर्मल एंट्री लेवल की कार ले चाहे आप लग्जरी कार SUV तक आप देखें तो सब में लगा रह कहते हैं या ECM भी कहते हैं तो यह जो डिवाइस होता है इसका काम क्या होता है सबसे पहले इसकी डेफिनेशन जो है वो है कि एक ऐसा डिवाइस जो सभी पार्ट को कंट्रोल करता है सभी पार्ट से जोड़ा रहता है और उनकी की इन्फोमेशन क्लेट करता है एक तरह से आप ले सकते हैं जैसे कि कंप्यूटर में मदरबोर्ड होता है CPU में वैसे उसी तरह से यह रहता है डिवाइस ECU जो सब एक पार्ट को कनेट करके उनको रीड करता है तो जब उसमें टैबलेट या लैप्टॉप अगेरा कनेट किया जाता है तो वो इन्फोमेशन शेयर होती है आपके उस टैबलेट में और जो सर्विस सेंटर पे जो मेक चोटी मोठी प्रॉलम को सॉल्व किया जा सकता है तो यह एक अच्छा डिवाइस है जिसकी वज़े से टाइम की बचत होती है साथ-साथ में मिंटों में काम हो जाता है और कुछ नए अपडेट आने पर इसे अपडेट भी किया जाता है डिरेक्ली और बाइक की जो पॉफ अंदाने पर लाइक करिए शेर करिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए बैल आइकन को दबाने के साथ-साथ और अगले टापिक के साथ पर मिलते हैं See you again